नमस्कार, मैं साहुल पांडे। बिहार चुनाव को लेकर के तारीखों का ऐलान हुआ है और बिहार एनडीए में अभी तक कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। यूँ कहिए कि एनडीए कन्फ्यूजिया गया है। एनडीए को पता ही नहीं चल रहा कि वो किस सीट से किस उम्मीदवार को उतारे। यहाँ तक कि अभी तक सीटों का बंटवारा नहीं हुआ है और फिलहाल एनडीए के कुछ घटक दल लगातार अपनी तरफ से पार्टी Symbol भी बांट रहे हैं और यहाँ तक कि कुछ सीटों का अनाउंसमेंट भी कर दिया है कि हाँ, इस सीट से हमारे ही उम्मीदवार उतरेंगे और उसी हिसाब से Symbol भी बांटे जा रहे हैं। पहली लिस्ट इसमें तो भाई हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा यानी कि जीतन राम मांझी सामने आए, उन्होंने छः से सात सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी। इसके बाद अब इस पूरी कड़ी में खुद मुख्यमंत्री nitish kumar सामने आ गए हैं और आज ऐसा बताया जा रहा है कि Nitish आवास से यानी CM जी के घर से नेताओं को पार्टी Symbol बांटे जा रहे हैं। तो इसी पर हम बात करेंगे अपने सहयोगी अभिषेक से, जानकारी लेंगे। क्या लग रहा है, क्या जदयू ने टिकट बांटना शुरू कर दिया है? कौन कौन सी सीटें हैं?
देखिए, ये महागठबंधन एक तरफ जहां साफ कर चुका है, वहीं अगर हम इंडिया गठबंधन की बात करें तो सब कुछ और उलझता हुआ नजर आ रहा है। कुछ हाँ, जैसे छोटे छोटे बच्चों का आप देखते हैं ना, वो लोग तुरंत तुरंत गुस्सा हो जाता है, नहीं हम इसी थाली में खाएंगे मम्मा।
कंफ्यूज आ गया है लोग।
अरे भाई, उस थाली में, थाली बड़ा है, छोटे बच्चों को हम कैसे खिला सकते हैं? उसको खाना भी खुद से है, थाली उठा नहीं पाएगा, इधर उधर लेकर घूमेगा। मतलब साफ है, जदयू अपने तरफ से अपने कैंडिडेट को न, Symbol बांट रही है, मांझी अपने अपने कैंडिडेट को, हाँ, बीजेपी अभी पत्ते नहीं खोल रही है।
हम्म। बीजेपी अलग राग है, पते नहीं खोले, लेकिन कुछ ना कुछ चल ही रहा है।
chirag paswan के तरफ, chirag paswan के तरफ से औपचारिक ऐलान करने के बाद जदयू अब एक्शन मोड में है। जदयू अपना Symbol खुद से बांटने लगी है। अब सवाल यहां पर यह है कि क्या बीजेपी से बातचीत हुई है? बीजेपी भी एक बड़ी पार्टी है, बीजेपी भी अस्तित्व वाली पार्टी है। अब ऐसे में सवाल यह है कि बीजेपी को लेकर के जदयू का क्या स्टैंड है, क्योंकि आप खुद से कैसे टिकट बांटने लगते हैं अगर आपके पास तीन घटक दल अभी हैं एनडीए में। अभी
और खुद बीजेपी अभी कुछ नहीं अनाउंस किया, बीजेपी ने भी ना कि तीनों दल एक साथ आके बैठे हों।
नहीं, कभी अभी उसके बाद कोई औपचारिक बैठक भी नहीं हुई है, किसी बात पर निर्णय भी नहीं हुआ है, लेकिन जदयू अपने तरफ से अब सीटों का बंटवारा हो या ना हो, टिकट तो देने लगी है। इसके लिए हमारे पास जो जानकारी आ रही है, हाँ, उसके उसके अनुसार देखिए, हमारे पास जो जानकारी है हम दर्शकों को भी दिखा रहे हैं स्क्रीन पर लगातार।
क्या लिस्ट आया है? कुछ लिस्ट आई?
आप देखिए, चकई से संजय प्रसाद को Symbol मिल चुका है, घोसी से राहुल कुमार को, एमएलसी मनोरमा देवी को भी टिकट मिल चुका है। टिकट नहीं कहेंगे, एक प्रकार से Symbol मिल चुका है कि आपको वहां से तैयार रहना है, जैसे ही आदेश होगा आला कमान का आपको नॉमिनेशन कर देना है। ये मनोरमा देवी वही मनोरमा देवी है जब गया में रोड वाला कांड हुआ था, उनके बेटे ने साइड के लिए महज संघर्ष कर दिया दूसरा ही, तो उसके बाद से एक बोल चल चल पड़ा था एक बिहार में कि मेरे चाचा विधायक हैं।
हाँ हाँ हाँ, संघर्ष कर दिया था। हाँ, चाचा हमारे विधायक हैं।
हाँ, तो इस प्रकार से वही ये मनोरमा देवी हैं। इसके बाद बेलहर से, हाँ, अब अब तो मम्मी हो जाएगी भाई, वहाँ तो कुछ भी होगा।
तो इस बार मतलब कि आप तो मम्मी विधायक हो जाएंगे। तो चा, चाचा तो है ही नहीं, अब मम्मी हो जाएंगे।
हाँ, अब यहाँ तो कुछ भी हो सकता है। बेलहर से मनोज यादव, जहानाबाद से कृष्णनंदन वर्मा, ये कृष्णनंदन वर्मा वही हैं जिनके खिलाफ लगातार साढ़े चार लाख नियोजित शिक्षक रोड पर थे, इनको फिर से टिकट मिल रहा।
तो क्या लग रहा है कि जदयू जिस तरीके से टिकट बांट रही है, नियोजित शिक्षक तो पहले से ही जदयू के उसके खिलाफ चल रहे हैं, खासतौर पर nitish kumar को लेकर के,
जदयू जदयू को लेकर देखिए ये नियोजित शिक्षकों का जो मामला था जदयू ने सलटा लिया था, nitish kumar खुद इसमें अगुवाई किए और इस मामले को सलटा लिया गया।
Nitish सरकार को लेकर,
कृष्णनंदन वर्मा के हाथ में कुछ भी नहीं है, ये सब जानते हैं। अब अगर इससे आगे बढ़ेंगे तो मसौढ़ी से नूतन पासवान, रफीक र,
ये करीबी माने जाते हैं ये लोग, इसीलिए शायद
हाँ ये काफी करीब इनके इनके पास सिर्फ मंत्रालय है, मंत्रालय के नाम पर इनका सिर्फ नाम रहता है, ऐसा हम नहीं राजनीतिक पंडित बताते हैं। सब सारा निर्णय nitish kumar के हाथ में होता है, क्योंकि ये कभी भी नियोजित शिक्षकों से खुद बात करने नहीं गए।
nitish kumar
आप में अगर खुद क्षमता है, आप खुद निर्णय ले सकते हैं तो आप वहां जाएंगे, स्पॉट पर जाकर बात करेंगे, कुछ नहीं तो आप मांग तो सुनेंगे। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। हालांकि नियोजित शिक्षक का जो मुद्दा है अभी शांत पड़ा हुआ है। रफीकगंज से अशोक कुमार सिंह, सूर्यगढ़ से रामानंद, उसके बाद अज्ञाओं से प्रभुराम, करहगर से वशिष्ठ सिंह, जगदीशपुर से शुभम लता कुशवाहा को, झाझा से दामोदर रावत, मोकामा से राजीव लोचन, बरबीघा से सुदर्शन को Symbol दिया गया है। आप ये नहीं कह सकते कि ये चुनाव लड़ेंगे, लेकिन हाँ 98% आप कहिए कि यही चुनाव लड़ेंगे।
चुनाव हाँ कि आप जाइए एकदम।
बीजेपी अब इस पर क्या करती है क्या नहीं करती है, बीजेपी ने अभी किसी को Symbol दिया है नहीं दिया है, लेकिन अभी एक बात तय है, जदयू ने कुछ लोगों को गुल भी किया है, कुछ लोगों लोगों का पता भी काट दिया, जिसमें 5 से 6 विधायक हैं, एक मंत्री भी शामिल है, उनका भी नाम हम जिक्र करेंगे। लेकिन कुछ ऐसे भी विधायक मंत्री रहे हैं जो बिल्कुल ही साइलेंट मोड में चले गए थे, उनको बिल्कुल ही शांत कर दिया है जदयू ने, टिकट ही गुल कर दिया है, उनको टिकट नहीं दिया जाएगा, भले ही उनका कितना भी वर्चस्व क्यों ना हो।
तो अभी इतनी जानकारी आपके पास आई है।
हाँ, अभी जो जानकारी है उसके अनुसार सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि अगर हमारा गठबंधन है, अगर हमारी बातचीत नहीं बनी है, तो फिर हम Symbol कैसे अलॉट कर सकते हैं?
तो यही बात जो कही जा रही थी, जैसे जीतन राम मांझी ने छः सात सीटों पे अपने उम्मीदवारी की बात कर दी, अपने उम्मीदवारों की घोषणा तक कर दी और अपने उम्मीदवारों को कह दिया कि जाइए आप जो है तैयारी करिए, तो तैयारी भी कर रहे हैं। तो उस समय ही ये बात शायद सामने आ गई थी, nitish kumar के कहने पे ही वो ऐसा कर रहे हैं और अब nitish kumar ऐसे कर रहे हैं। क्या है एनडीए में हो क्या रहा है? मतलब ये कि आपस में अभी तक बंटवारे को लेकर के जब तक सीटों का फॉर्मूला सामने नहीं आता तब तक भी कंफ्यूजन बना हुआ था।
इन
सीटों का फॉर्मूला जब सामने आया कि 121, 122, फिर भी जो है यही कि भाई हम बड़े हम छोटे, यही चल रहा है।
ये देखिए, किसी भी घटक दलों के द्वारा नहीं फॉर्मूला आया। जो भी राजनीतिक पंडित हैं, जो जानकार हैं, लगातार खबरों में अपडेट रहते हैं, दर्शकों को बताते रहते हैं, वैसे लोगों ने एक आकलन किया, वही आकलन सामने आया था। एनडीए के पास सबसे बड़ी चुनौती अब बन गई है चिराग से निपटना, बीजेपी के लिए नहीं, जदयू के लिए। बीजेपी के लिए सबसे बड़ी चुनौती यह है कि सीटों का बंटवारा हम कैसे सुलझाएं। एक तरफ अभी महा एनडीए गठबंधन में कुछ साफ नहीं है, कभी-कभी खबरें यह भी आ रही हैं कि सहनी भी एनडीए गठबंधन में जा सकते हैं, घटक दल हो सकते हैं। तो जब सीटों का बंटवारा नहीं हुआ और ऐसी परिस्थिति में आप लगातार
क्या लगता है कैसे होगा? पाँच तारीख हो गया, तीन दिन और बचे हैं,
होना तो तय है। देखिए, ये खेल बड़ा दिलचस्प हो रहा है बिहार में, कोरोना काल में चुनाव हो रहा है।
क्या लेट लतीफ़ी के कारण क्या एनडीए को नुकसान नहीं होगा?
दर्शकों को एक हैरान करने वाली हम बात बता रहे हैं, नुकसान राजनीतिक दलों को भी है, और जो वोटर हैं उन्हें भी है। अब तक वोटर कंफ्यूज है, कौन कहां से चुनाव लड़ेगा, कौन किस Symbol पर चुनाव लड़ेगा। कुछ पार्टियों का Symbol भी बदल गया है। अब सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि कोई भी व्यक्ति दल बदलू जो है इतना जल्दी करवट कैसे बदल सकता है। अब वीआरएस लेते हैं, अपने कार्यकाल का दावा ठोकते हैं कि हमारे कार्यकाल में एक भी दाग नहीं लगा है।
हाँ, ये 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 बड़ी खबर जो सामने आ रही है, दर्शकों को बता दें कि हमारे पूर्व डीजीपी यानी बिहार के पूर्व डीजीपी हाल ही में जो है nitish kumar से मिलते हैं, फिर जदयू में शामिल होते हैं, सदस्यता ग्रहण करते हैं, फेसबुक पेज पर एक से बड़ा एक बात लिखते हैं कि बक्सर का बेटा जो है अब ये जदयू का सिपाही हो गया। तो इस तरीके की बातें सामने आती हैं और अचानक से कुछ ही दिनों में अब वो खबर आ रही है कि अब वो जदयू के सिपाही नहीं रहे बल्कि अब वो बीजेपी के सिपाही हो गए। क्या है खबर?
देखिए, सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार जो बक्सर सीट है वो बीजेपी के खाते में है और उनको बक्सर से ही चुनाव लड़ना है। वो डुमरांव से लड़ेंगे तो जीतेंगे भी नहीं, शायद ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं। बक्सर उनका गृह जिला है, वहां से वो चुनाव जीत भी सकते हैं, उम्मीद है। तो सोच रहे हैं कि किसी ये दमखम ये ये दमखम डीजीपी का नहीं है और इतने जल्दी कोई करवट बदले, हैरान करने वाली बात होती है।
क्या ऐसा लग रहा है कि जदयू के Symbol पर लड़ेंगे तो नहीं जीत पाएंगे?
आप अभी आते हैं, नया नया राजनीति में आते हैं, अपना दावा ठोकते हैं कि नहीं हम, आपकी विचारधारा क्या है, हम जदयू के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे, हम जदयू के सदस्यता ग्रहण कर लिए, जितने कयास लगाए जा रहे थे सब आपके साथ साथ चलने लगे, सब पर आप निर्णय लेने लगे, पार्टी भी आपने ज्वाइन कर लिया, खुद मुख्यमंत्री आकर ज्वाइन करवाते हैं आपको, और उसके बाद फिर चार दिन बाद खबर यह आती है कि अब आप बीजेपी में, मतलब आपकी जिंदगी चार दिन की बची,
पलटी मार रहा है, चार दिन में पलटी मार दी है।
चार दिन में आपने पलटी मार दिया। अब सवाल यह बनता है कि डीजीपी पर आगे चलकर भरोसा कौन करे और क्यों करे, सवाल यह है।
तो बक्सर सीट किसके खाते में?
बक्सर सीट देखिए बीजेपी के ही खाते में रहेगी। सवाल यह है कि अगर इस उम्मीद तो यही है कि चुनाव लड़ना मेन मकसद है, चुनाव लड़ना, विचारधारा से कोई मतलब नहीं।
तो इसलिए इसलिए उधर जा रहे हैं।
सीधा बात है भाई, हम जनता की सेवा करके मानेंगे, चाहे उसके लिए हमें हजार पार्टी क्यों ना बदलना पड़े या नया गठबंधन बनाना पड़े।
तो ये तो ये जनता की सेवा नहीं है बल्कि उसको आप जनता समझ सकती है क्या है, विचारधाराओं से कोई लेना देना नहीं है। मेन बात है कि चुनाव लड़ना है और जो सीटों का आंकड़ा सामने आया है, सीटों के नाम सामने आए हैं जदयू में, वो हमने आपको बता दिए। हालांकि ये औपचारिक ऐलान नहीं है, जो जानकारी आ रही है हम आपको बता रहे हैं। जिन्हें जिन्हें Symbol बांटा गया है वो भी हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं है, आपको बता दें। जब ऑफिशियल जानकारी आएगी तो हम आप तक पहुंचाएंगे। एक जानकारी और लेंगे, राजद ने जिस तरीके से सीटों का बंटवारा किया है उसमें बताया जा रहा है कि बहुत सारी सीटें जो कि उनके अपनी थी उन्होंने उन सीटों को छोड़ा है। क्या है?
नहीं, छोड़ा नहीं है। देखिए, ये गठबंधन का नियम ही इस बार बदल गया है। आरजेडी बहुत बड़ा माइंड गेम खेल रही है। आरजेडी के पास रण, रणनीति है। आरजेडी आज से नहीं, जनवरी महीने से तैयारी कर रही है। आरजेडी को पता था, यानी वो जो तेजस्वी हैं उनको पहले से पता था कि हमें क्या खेल खेलना है। अभी देखिए, जो भी सीटों का बंटवारा हुआ, जो भी हमने बताया है दर्शकों को कि कौन कितने सीटों पर चुनाव लड़ेगा पहले चरण में, उसमें कहीं भी आपको झामुमो को कोई नजर नहीं आ रहा है, हेमंत सोरेन नजर ही नहीं आ रहे हैं।
हाँ,
आरजेडी ने एक अपना माइंड सेट करके रखा है, चाहे वो मुकेश सहनी को लेकर हो या कुशवाहा को लेकर हो, इसीलिए इन लोगों को दल छोड़ना पड़ा। चाहे वो रोए गाए बिलखे, तेजस्वी पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो साफ क्लियर है।
साफ तौर पर क्लियर है कि हम ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, ज़्यादा हमारी सीटें आएंगी और हम बड़ी पार्टी बन के फिर से संसद मतलब कि विधानसभा में पहुंचेंगे।
एक
और हो सकता है तो फिर अगर कांग्रेस ज़्यादा सीटें जीत कर आती है तो सरकार बनाने की जो उम्मीदें हैं वो बढ़ जाएंगी।
देखिए, तेजस्वी यह बात समझ चुके हैं कि वो जमाना गया जब गधा जलेबी खाया करता था। अब बात दूसरा है, अब तेजस्वी पहले से ही जान चुके हैं कि हमें वही खाना है जो हमारे घर में है। अभी फिलहाल की जो स्थिति है तेजस्वी के, मतलब साफ है, वो वहीं चुनाव लड़ना चाहते हैं।
अपने अपने घर का कचरा पहले साफ करो,
साफ करो और वहीं पर चुनाव लड़ो जहां पर हमें उम्मीद है कि हम जीतेंगे। ऐसा सो करके कयास नहीं लगाया जा रहा है कि हम सोए हुए हैं, कयास लगा रहे हैं।
तो एनडीए का क्या है, मतलब ये इनके बारे में कहा जाता है कि इतने दिनों से तैयारी करते हैं, सबसे बढ़िया तरीके से एनडीए तैयारी करती है, बीजेपी तैयारी करती है, बीजेपी के जो कोर वो है पार्षद लेवल पे, बूथ लेवल पे जो उनके कार्यकर्ता हैं वो मेहनत करते हैं हमेशा, लेकिन ये गड़बड़ कैसे हो रहा है बीजेपी एनडीए में?
साहुल साहुल पूरा दर्शक चाहे जो भी हो या फिर जो भी राजनीतिक पंडित हों, तमाम लोग एक चीज भूल रहे हैं, एनडीए गठबंधन में सीटों का मसला नहीं है। चिराग बाहर हो गए हैं, चिराग अंदर थे तब भी सीटों का मसला नहीं था। मसला फंस रहा है एजेंडे का। Nitish kumar अपने पूरे कार्यकाल में हमेशा ये रहा कि किसका विकास हुआ नहीं, कि, किसका एजेंडा लागू होता है nitish kumar का, nitish kumar का।
स्वतंत्र रूप से काम करना Nitish का
अब एनडीए की इच्छा यह है, इसकी शुरुआत भी chirag paswan ने की। chirag paswan ने इस बात के लिए शुरुआत कर दी कि अब एजेंडा, अगर हम एनडीए गठबंधन के हैं तो बिहार को, बिहार को आगे लाने के लिए एनडीए गठबंधन का ही एजेंडा लागू होगा। मसला भी एजेंडा पर आकर अटका पड़ा है।
तो मसला एजेंडा का है और जाते जाते चिराग ने कहीं ना कहीं इस एजेंडे की आग को हवा दे दिया है और इसीलिए एनडीए में फ़िलहाल जो है एक कन्फ्यूज़न की स्थिति है।
मैं
फ़िलहाल जो जदयू की तरफ से जानकारी थी वो हमने आपको दे दी और जो औपचारिक ऐलान आएगा उसकी भी जानकारी आपको देंगे। फ़िलहाल आप जी
मैं चाहूंगा एक दर्शकों को और अहम जानकारी दीजिए। अगर एजेंडा का मसला नहीं होता तो देवेंद्र फडणवीस और भूपेंद्र यादव की आखिरी मुलाकात भी विफल नहीं होती। इन दोनों को वापस आना पड़ा, फिर वापस दिल्ली जाना पड़ा, फिर दिल्ली से कुछ तय हुआ, फिर ये वापस पटना आए और पटना आने के बाद फिर Nitish के जो सलाहकार लोग थे वो फिर जाकर इनसे मुलाकात करते हैं। ये अब नहीं जाते हैं, वो आकर के मुलाकात करते हैं। मतलब बैकफुट पर जदयू भी है।
तो चलिए, अभी फ़िलहाल जो भी है ये राजनीतिक बातें हैं, अगर आप समझ सकते हैं तो समझिए, लेकिन जो सामने सामने दिख रहा है वो यही दिख रहा है कि फील्ड पर जदयू जो है अपने कैंडिडेट उतारने लगी है और उम्मीदवारों को कहीं ना कहीं Symbol बांटने लगी है। जगहों किस सीट से चुनाव लड़ना है ये भी तय होने लगा है। फिलहाल राजग में यानी एनडीए में एक भी सीट का अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। तो क्या स्थिति है इसके बारे में हम आपको जानकारी देते रहेंगे। आप बने रहें हमारे साथ और हमें देखते रहें, इसी तरह हमें सहयोग करते रहें। धन्यवाद।